Hisar today में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं हूं अर्चना त्रिपाठी। आज हम बात करेंगे उस खबर की जिस खबर ने न केवल सोशल मीडिया व्हाट्सएप में तहलका मचा दिया, बल्कि हिसार लोकसभा क्षेत्र के काफ़ी सारे चुनावी समीकरणों को बनाया भी और बिगाड़ा भी। हम बात कर रहे हैं इनेलो के संकट की घड़ी में उनका साथ छोड़कर भारतीय जनता पार्टी का दामन थामने वाले रणबीर गंगवा की। जैसा कि आपको पता है कि जब होली के रंगों में सब सराबोर थे, उस समय दिल्ली में कुछ हलचल मच रही थी और ये हलचल थी इनेलो के एक विधायक और भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के बीच। हम बात कर रहे हैं रणबीर गंगवा की। रणबीर गंगवा ने उनके बारे में हमने जैसा बताया था कि वह भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम सकते हैं। हमने Hisar Today की खबर एक प्रकाशित की थी जिसमें बताया था कि वो शायद अमित शाह की मौजूदगी में शामिल होंगे, मगर उस दौरान ओपी चौटाला के आने के बाद जब वो पेरोल से बाहर निकले थे तो रणबीर गंगवा अमित शाह के मौजूदगी में पार्टी में शामिल नहीं हो पाए थे। लेकिन उस दौरान से ही चर्चा ये थी कि शायद रणबीर गंगवा bjp में शामिल होंगे, मगर जिस प्रकार से अमित शाह का जो दौरा था वो हुआ, समाप्त हुआ और रणबीर गंगवा जिस प्रकार से इनेलो के कार्यक्रमों में बढ़ चढ़ कर दिखाई देने लगे, उस वजह से कुछ हद तक इन खबरों में विराम तो ज़रूर लगा, लेकिन दिल्ली में होली के दिन हुई हलचल ने इन तमाम खबरों पर विराम लगा दिया और आखिरकार इनेलो पार्टी को छोड़कर भारतीय जनता पार्टी में रणबीर गंगवा शामिल हो गए। रणबीर गंगवा के bjp में शामिल होने के कई मायने लगाए जा रहे हैं। वैसे रणबीर गंगवा एक मजबूत ओबीसी नेता के तौर पे जाने जाते हैं, उनका ज़मीनी स्तर पे कार्य बहुत अच्छा है और ज़मीनी ज़मीन से जुड़े नेता के तौर पे उन्हें माना जाता है। bjp का ऐसा मानना है कि अगर हम हिसार लोकसभा क्षेत्र की बात करें तो काफ़ी जगह पर रणबीर गंगवा का बहुत अच्छा प्रभाव है और अगर रणबीर गंगवा bjp पार्टी में शामिल हो जाते हैं तो इसका बहुत फ़ायदा bjp को लोकसभा चुनाव के दौरान और साथ ही साथ विधानसभा चुनाव के दौरान मिलेगा। और जैसे कि रणबीर गंगवा को भारतीय जनता पार्टी में ज्वाइन करवाया गया और ठीक लोकसभा चुनाव के पहले ज्वाइन करवाया गया, उसके भी कई मायने लगाए जा रहे हैं। लोगों का मानना है और सूत्र भी बताते हैं कि भारतीय जनता पार्टी चाहती है कि दुष्यंत चौटाला के आ, सामने वो ऐसा मजबूत चेहरा उतारे जो उन्हें सीधी टक्कर दे सके। फिलहाल सुर्खियों में डॉक्टर कमल गुप्ता का नाम तो है ही, साथ ही साथ इनेलो से भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए रणबीर गंगवा का नाम भी इस सूची में शामिल है। रणबीर गंगवा का नाम शामिल होने की बहुत बड़ी वजह है। एक तरफ तो डॉक्टर कमल गुप्ता नॉन जाट चेहरा है, बनिया नेता के तौर पे माना जाता है, बनिया का अच्छा खासा वोट बैंक उनके साथ है। दूसरी तरफ रणबीर गंगवा ओबीसी नेता, प्रजापति समाज से ताल्लुक़ रखते हैं और उनका भी अच्छा खासा वोट बैंक है और उनका ये वोट बैंक और बनिया समाज का वोट बैंक अगर एक साथ हो जाता है तो भारतीय जनता पार्टी को हिसार लोकसभा क्षेत्र में बहुत बड़ी सफलता मिल सकती है। लेकिन रणबीर गंगवा को शामिल करवाने में भारतीय जनता पार्टी को कोई मुश्किल नहीं हुई, क्योंकि माना जाता है कि आज जिस प्रकार से इनेलो की दुर्दशा है उसको देखकर रणबीर गंगवा को पहले ही लग गया था कि अगर यही चलता रहा तो वो दिन दूर नहीं जब उन्हें विधानसभा चुनाव में मुंह की खानी पड़ेगी। रणबीर गंगवा सोच भी रहे थे कि क्यों नहीं लोकसभा चुनाव के दौरान ही कुछ ऐसी बड़ी छलांग लगाई जाए जिसका उन्हें राजनीतिक फायदा हो। रणबीर गंगवा मानते थे कि अगर इनेलो के साथ उन्होंने विधानसभा चुनाव में लड़ा तो उन्हें उन्हें बहुत बड़ी पराजय का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि आज जिस प्रकार की इनेलो की दशा है उसको खुद रणबीर गंगवा ने बयान करते हुए कहा कि इनेलो में अब कुछ नहीं है और जो भी था वो जननायक जनता पार्टी के अलग होने के बाद ख़त्म हो रहा है और पार्टी बिखरती जा रही है। उन्होंने सीधे तौर पे दुष्यंत चौटाला पे आते ही वार किया। उन्होंने कहा कि कुछ लोगों को मुख्यमंत्री बनने की चाहत थी जिस वजह से आज इनेलो की ऐसी दुर्दशा हुई है। लेकिन क्या इस बयान के कुछ मायने निकाले जा सकते हैं? आते ही दुष्यंत चौटाला पे बयान देने के भी काफ़ी मायने कुछ राजनीतिक पंडित निकाल रहे हैं। उनका मानना है कि अगर हिसार लोकसभा क्षेत्र में रणबीर गंगवा के नाम पर मोहर लगी और पार्टी ने उन्हें चुनावी मैदान पर उतारा तो उनमें वो काबिलियत है कि वह दुष्यंत चौटाला को सीधा टक्कर दे सके, न केवल मैदान पे बल्कि जुबानी जंग में भी। फिलहाल रणबीर गंगवा के पार्टी छोड़ के जाने के बाद से जो बचे कुछ विधायक और कार्यकर्ता हैं उनका भी मनोबल टूटा है। उन्हें भी ऐसा लगने लगा है कि जब ये ऐसा बड़ा नेता ये पार्टी छोड़ सकता है तो कहीं आगे चल के उनका राजनीतिक भविष्य तो नहीं खतरे में पड़ जाएगा। अब देखना यही है कि रणबीर गंगवा के जाने के बाद क्या इनेलो में और भी विधायक इस पार्टी को छोड़ के दूसरी पार्टी में जाने की उम्मीद कर सकते हैं। फिलहाल जिस प्रकार से हाल में अशोक अरोड़ा ने, जो प्रदेश अध्यक्ष हैं इनेलो पार्टी के, उन्होंने जब मुख्यमंत्री manohar lal khattar से मुलाकात की थी तब कुछ हद तक यही सोचा जा रहा था और काफ़ी चर्चाएं और सुगबुगाहट भी थी कि शायद अशोक अरोड़ा भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो जाए, मगर अब तक ये खबर की पुष्टि नहीं हुई और इसे एक महज मुलाकात बताया गया। मगर हम बात करेंगे क्या बिगड़े हैं चुनावी समीकरण। फिलहाल जब हिसार लोकसभा क्षेत्र की बात करें तो इस हिसार लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी पूरी तरह से मुस्तैद है और इस बार उनका चुनावी मुद्दा विकास वर्सेस नॉन विकास होगा। विकास जो भारतीय जनता पार्टी ने किया, नॉन विकास जो मौजूदा सांसद ने किया। जी हाँ, यही मुद्दा लेकर इस बार हिसार लोकसभा क्षेत्र में भारतीय जनता पार्टी उतरने वाली है। और भारतीय जनता पार्टी ने ये सीधे सीधे तौर पे ये टारगेट कर दिया है कि एक प्रकार से मोदी लहर और मोदी सरकार के द्वारा केंद्र ने जिस प्रकार की योजनाओं अमल में लाई हैं, आम नागरिक से लेकर एक गरीब किसान तक उन्होंने जिसके लिए सोचा है और सरकार ने जिनके लिए योजनाएं लाई है, उसका फ़ायदा भारतीय जनता पार्टी को होगा। और रही बात प्रदेश में, प्रदेश का सबसे मुख्य चुनावी मुद्दा रहेगा सत्तर हज़ार नौकरियों की भर्ती का। खुद जो मौजूदा विधायक हैं हिसार के डॉक्टर कमल गुप्ता, उनका मानना है कि इस बार जो सत्तर हज़ार नौकरियों का मुद्दा है वही भारतीय जनता पार्टी के लिए मील का पत्थर बनकर साबित होगा, क्योंकि जींद उपचुनाव में उन्होंने देख लिया था कि जिस प्रकार से ग्रुप डी की भर्तियां निकली थी उसका बहुत बड़ा असर जींद उपचुनाव के नतीजों में भारतीय जनता पार्टी को देखने को मिला। और शायद इसीलिए इस बार हिसार लोकसभा चुनाव की हम जब बात करेंगे तो नौकरियों की भर्ती का मुद्दा सबसे अहम होगा। इस दौरान विधायक ये भी कहने से नहीं चूकते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के राज में बिना किसी सिफारिशों के नौकरियां मिली हैं, जबकि आज के मौजूदा सांसद कितनी नौकरियां दिलवा पाए इसको लेकर भी भारतीय जनता पार्टी सवाल कर रही है। वैसे भारतीय जनता पार्टी की हम बात करें तो रणबीर गंगवा के उस बयान पर भी गौर करना पड़ेगा जब उन्होंने आते ही न केवल ग्रुप डी की भर्तियों को बहुत ही ऐतिहासिक बताया, जबकि उन्होंने इस पर भी टारगेट किया कि कांग्रेस के राज में हर नौकरियां देने के लिए रेट तय हुए करते थे। और रही बात इनेलो की, तो इनेलो के राज में जो भी नौकरियां मिली तो उसमें एहसान जताया जाता था, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के मामले में उन्होंने कहा कि यहाँ बिना सिफारिश नौकरी दी गई और इसी से प्रभावित होकर वह पार्टी से जुड़े थे। और यही मुद्दा सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा है जो इस बार हिसार लोकसभा क्षेत्र में छाया रहेगा, वो भी नौकरी भर्ती का। मगर क्या रणबीर गंगवा को पार्टी हिसार लोकसभा क्षेत्र से उतारेगी, इस पर भी सवाल बरकरार है, क्योंकि हिसार क्षेत्र की हम अगर बात करें तो मौजूदा जो विधायक हैं हिसार के डॉक्टर कमल गुप्ता, उन्होंने जिस प्रकार से एयरपोर्ट के कार्यों में तेजी लाई, डाबड़ा चौक पुल का निर्माण करवाया और चौपदरीकरण रोड के निर्माण करवाए, सारे विकासशील कार्यों को अंजाम दिया, वाटर वर्क, सीवरेज सिस्टम और कचरा के मैदान जैसे काफ़ी सारे उल्लेखनीय कार्य किए, जिसके बलबूते कमल गुप्ता के मामले में कहा जाता है कि पार्टी हाई कमान तक उनकी अच्छी खासी रिपोर्ट गई है। और इस रिपोर्ट के साथ ही साथ संघ से जुड़े होने के कारण संघ भी चाहता है कि इस बार हिसार लोकसभा क्षेत्र से डॉक्टर कमल गुप्ता को चुनावी मैदान पर उतारा जाए। मगर जब बात आती है कि उनके सामने कौन सा व्यक्ति चुनावी मैदान पर होगा। बात करेंगे हम दुष्यंत चौटाला की, जजपा के नेता की और आज के मौजूदा सांसद की। दुष्यंत चौटाला अभी तक ये पत्ते साफ नहीं कर रहे हैं कि क्या वो खुद लोकसभा चुनाव लड़ेंगे या अपने ही परिवार के किसी सदस्य को चुनावी मैदान पर उतारेंगे। इसीलिए अब ये तय करना bjp को मुश्किल हो गया है कि वह किसे चुनावी मैदान पे उतारे। क्या दुष्यंत चौटाला से सीधा टक्कर लेने वाले रणबीर गंगवा को चुनावी मैदान पे उतारे या फिर अपने कर्तव्यनिष्ठ और संघ के खासम खास डॉक्टर कमल गुप्ता को। फिलहाल रणबीर गंगवा के मामले में कहा जाता है कि उनकी चुनाव लड़ने की उम्मीदें ज़्यादा इसलिए हैं क्योंकि वह एक तो इनेलो पार्टी से छोड़कर भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए हैं और दूसरी तरफ उन्हें इनेलो के साथ साथ जजपा के जो बिना जो भी कार्यकर्ता है और दुष्यंत चौटाला, उनकी कार्यशैली का उन्हें अच्छा खासा अंदाज़ा है। साथ ही साथ हिसार लोकसभा क्षेत्र के कई विधानसभाओं में उनकी अच्छी खासी पकड़ है। इसलिए पार्टी चाहेगी कि ऐसा कोई दमदार नेता हो जो अपने विपक्ष की जो खामियों को भी जानता हो और उनसे लड़ने की कुव्वत रखता हो। इसलिए रणबीर गंगवा का नाम लिया जा रहा है कि हिसार लोकसभा क्षेत्र में उन्हें उतारा जा सकता है। लेकिन जब बात परफॉर्मेंस की करें तो हाई कमान के पास डॉक्टर कमल गुप्ता का जो रिकॉर्ड गया है उससे कमल गुप्ता के चुनाव लड़ने की आशंकाएं भी बता जताई जा रही हैं। माना जा रहा है कि जो सूची पैनल की भेजी गई है उसमें डॉक्टर कमल गुप्ता के नाम की भी चर्चा रहेगी, क्योंकि यही तो एक तरफ तो उनका संघ का पूरा बैक सपोर्ट उनके पास है, साथ ही साथ उन्होंने जिस प्रकार से विकास किया है वो भी पार्टी हाई कमान तक पहुंचा है। इसलिए डॉक्टर कमल गुप्ता और रणबीर गंगवा इन दोनों के बीच ही टक्कर मानी जा रही है। फिलहाल हम बात करेंगे कि क्या रणबीर गंगवा के आने के बाद से bjp के पार्टी के अन्य कार्यकर्ताओं में हलचल पैदा हो गई है, तो वो भी इसका जवाब हम हाँ में कहेंगे, क्योंकि आपको तो पता ही है कि नलवा विधानसभा क्षेत्र से ताल्लुक़ रखते हैं रणबीर गंगवा और इस नलवा विधानसभा क्षेत्र में bjp का कमल खिलाने की कोशिशों में लगे हुए हैं सुजीत कुमार कैमरी। सुजीत का मानना है कि पार्टी में अगर कोई शामिल होता है तो उनका स्वागत है और रणबीर गंगवा के आने से पार्टी की ताकत ज़रूर और बढ़ेगी। मगर कोई भी व्यक्ति पार्टी में शामिल होता है तो इसका मतलब ये नहीं कि लोकसभा और विधानसभा का टिकट उसे ही मिल जाएगा। उनके ये बयान इस बात की तरफ इशारा करते हैं कि पार्टी के कार्यकर्ता नहीं चाहेंगे कि किसी दूसरे पार्टी से आए हुए किसी कार्यकर्ता को या नेता को टिकट दे दिया जाए आगे चलकर और उनकी सालों की मेहनत यूं ही बर्बाद हो जाए। फिलहाल इसमें क्या निर्णय होता है ये तो पार्टी ही फैसला करेगी, अभी तो कयास लगाना ज़्यादा जल्दबाजी होगी। लेकिन जब हम बात करेंगे हिसार लोकसभा क्षेत्र की तो यहाँ पे bjp कांग्रेस को गिनती में ही नहीं ले रही, क्योंकि bjp का मानना है कि कांग्रेस का संगठन अभी भी हिसार लोकसभा क्षेत्र में खुलकर सामने दिखाई नहीं दे रहा है। बूथ स्तर पर अभी भी कांग्रेस कमज़ोर है। पार्टी भले ही एकजुट होने का दावा करती हो, आज जैसे कि गुलाम नबी आज़ाद ने कहा है दिल्ली में कि सभी कार्यकर्ताओं को, haryana के तब, तमाम जो कांग्रेसी नेता हैं उनको हिदायत दी है कि भाई अब चुनाव प्रचार के दौरान जो भी नारेबाजी लगेगी, सिर्फ तीन नारेबाजी लगेगी। पहला, कांग्रेस पार्टी जिंदाबाद, दूसरा सोनिया गांधी जिंदाबाद और तीसरा राहुल गांधी जिंदाबाद। उनके इस निर्देश और सख्त निर्देश से ये तो साफ है कि कांग्रेस ये दिखाने की कोशिश कर रही है कि वो एकजुट है, मगर haryana के जो कांग्रेसी नेता हैं वो उसे कितना फॉलो करते हैं ये तो आने वाला समय ही बताएगा। फिलहाल bjp को लगता है कि हिसार लोकसभा क्षेत्र में अभी भी कांग्रेस कमज़ोर है, उनका अभी भी संगठन कमज़ोर है, एकजुटता का अभाव है। कुलदीप बिश्नोई का अ, जो कोऑर्डिनेशन कमेटी की बैठकों में ना जाना, ये भी नाराज़गी दिखाता है। भव्य बिश्नोई और रेणुका बिश्नोई का चुनावी प्रचार अचानक कुछ कम हो गया है, ये भी कहीं ना कहीं नाराज़गी के स्वर और संकेत दे रहे हैं इस वजह से। और साथ ही साथ जब बूथ स्तर की बात करें तो संघ और bjp के जो कार्यकर्ता, उन्होंने बूथ लेवल को कम, अ, मजबूत करने के लिए काफ़ी समय पहले से ही कार्य करना शुरू कर दिया था, जबकि कांग्रेस अभी भी हिसार लोकसभा क्षेत्र में जो चुनावी गहमा गहमी है या चुनावी माहौल में अभी दिखाई ही नहीं दे रही है। अभी भी कांग्रेस में एकदम ठंडा माहौल है, जबकि जननायक जनता पार्टी यानी दुष्यंत चौटाला मौजूदा जो सांसद हैं वो अभी हिसार लोकसभा क्षेत्र के पूरे गांव में दौरा कर रहे हैं, लोगों से मिल रहे हैं, अपना जनसंपर्क कायम किए हुए हैं, काफ़ी रैलियां, काफ़ी सभाएं, काफ़ी नुक्कड़ सभाएं ले रहे हैं। वो पूरे तरह से इस चुनावी मोड में रंगे हुए हैं, जबकि कांग्रेस को अभी जगना बाकी है। फिलहाल अगर हम बात करें कि इस बार जो हिसार लोकसभा क्षेत्र में कौन रहा है चाणक्य की भूमिका में, चाणक्य की भूमिका में इस बार सुरेंद्र पुनिया बने हैं। सुरेंद्र पुनिया वैसे तो मीडिया के सामने आते नहीं, जल्दी बयानबाजी देते नहीं, पार्टी के नेताओं के पीछे रहते हैं, लेकिन बहुत कुछ कर दिया, कर जाते हैं। क्योंकि आपने देखा होगा कि जब हिसार मेयर चुनाव की जब बात चल रही थी, रेखा एरन के नाम की चर्चा थी, लेकिन पार्टी को भरोसा नहीं था जीत पर। तो पार्टी सोच रही थी कि ऐसे कौन से उम्मीदवार को लाया जाए जो मेयर के चुनाव में बाजी मारे। तब ऐसे समय पे सुरेंद्र पुनिया ही वो चाणक्य की भूमिका अदा किए थे। उन्होंने गौतम सरदाना को पार्टी में ज्वाइन करवाया और गौतम सरदाना को मेयर का टिकट मिला और नतीजा आपके सामने है। ठीक यही रणबीर गंगवा के मामले में भी देखा गया। हिसार लोकसभा क्षेत्र की जब बात करें, चुनावी माहौल का समय था, पार्टी तलाश कर रही थी किसी जिताऊ उम्मीदवार की। ऐसे समय पर सुरेंद्र पुनिया ने दोबारा चाणक्य की भूमिका अख्तियार की और इस बार वो रणबीर गंगवा को पार्टी में शामिल करवाने में कामयाब रहे।
तो यानी कि कुल मिलाकर शांत और सौम्य दिखने वाले सुरेंद्र पुनिया अंदरूनी तौर पर और इंटरनल लेवल पर अपने कार्य बखूबी कर रहे हैं। यही होती है संघ की खासियत, आरएसएस से जुड़े होने का यही होता है फ़ायदा, और यही सुरेंद्र पुनिया ने कर दिखाया। जिस प्रकार केंद्र में अमित शाह है, तो हिसार जिला की बात करें तो हिसार जिला के चाणक्य सुरेंद्र पुनिया है। वैसे इस बार चुनाव में जिस प्रकार से सुरेंद्र पुनिया ने रणबीर गंगवा को पार्टी में शामिल करवा लिया है, उससे ये तो लग रहा है कि हिसार लोकसभा चुनाव में अगर टिकट के बारे में बात की जाए तो रणबीर गंगवा भी उस सूची में शामिल होंगे। तो ऐसे में अब देखना लाजमी होगा कि इस बार लोकसभा चुनाव में और कैसे बनते हैं समीकरण, कैसे बिगड़ते हैं समीकरण, किसको मिलती है टिकट, क्या कमल गुप्ता या रणबीर गंगवा के नाम पे लगती है मोहर, या फिर कैप्टन अभिमन्यु मार लेते हैं बाजी। रही बात, अशोक मंगालीवाला भी चर्चाओं और सुर्खियों में है। कहा जाता है सात से आठ लोग हिसार लोकसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ने के लिए इच्छुक हैं। अब देखना यही है कि पार्टी आलाकमान किस पर लगाती है मोहर और क्या इनेलो से और भी नेता हो सकते हैं भारतीय जनता पार्टी में शामिल, ये तो आने वाला समय ही बताएगा। तब तक के लिए लेते हैं विदा, नमस्कार।
Hisar Today, बदलते रहे समय के साथ।
Hisar Today चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें और पाएं हिसार की ताज़ा तरीन खबरें।